हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि ईवीएस को मैं एनसीईआरटी से पढ़ा रही हूँ और एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स बनाकर पढ़ा रही हूँ। तो इसके पहले 10 वीडियो आ चुके हैं और क्लास फोर्थ 10 वीडियो में कंप्लीट हो चुका है। क्लास फोर्थ की बुक में 27 लेसन थे और उनमें से कुछ लेसन ऐसे थे जिनमें कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं था जिनसे प्रश्न पूछे जाते हों, तो उन लेसन के मैंने नोट्स नहीं बनाए। जो लेसन इंपॉर्टेंट थे और जिनमें ऐसे टॉपिक थे जिनसे प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते हैं, उन लेसन के मैंने नोट्स बनाए और एक वीडियो में दो दो लेसन कंप्लीट करवाए, इसलिए 10 वीडियो में ही क्लास फोर्थ की ईवीएस कंप्लीट हो गई। आज से क्लास फिफ्थ की ईवीएस की शुरुआत हो रही है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज पहला लेसन मैं पढ़ाऊंगी क्योंकि पहला लेसन बहुत बड़ा है और उसमें जो टॉपिक दिए गए हैं वह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए आपको शॉर्ट नोट्स पर लेकर चलते हैं। तो क्लास फिफ्थ की बुक का पहला लेसन है कैसे पहचाना चींटी ने दोस्त को। तो इसमें चींटियों के बारे में बताया गया है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ये क्लास फोर्थ की बुक में भी बताया गया था। तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है, चींटियां चलते समय जमीन पर ऐसा रसायन छोड़ती हैं जिसे सूंघ कर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। इस रसायन का नाम क्या है? फेरोमोन्स। तो ये भी आपको याद रखना है। और चींटियां आपने देखा होगा एक के पीछे एक चलती हैं, तो ये पीछे अपने एक रसायन छोड़ती जाती हैं और जो पीछे चींटी आ रही होती हैं तो उसे सूंघ कर आगे बढ़ती जाती हैं। तो चींटियों के बारे में आपको याद रखना है। मच्छर जो होते हैं मनुष्य के शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवों की गंध, जो अपने पैरों के तलवे होते हैं, इनकी गंध से मच्छर मनुष्य को ढूंढ लेता है और शरीर की गर्मी से भी मनुष्य को ढूंढ लेता है। तो आपने देखा होगा जब कभी भी कहीं पर आप बैठते हैं और वहां पर यदि मच्छर हो तो सबसे पहले आपके पैरों में काटेंगे, क्योंकि उन्हें तलवों की गंध आती है। तो शरीर की भी गंध आती है और खासकर तलवे की गंध से मनुष्य को ढूंढ लेते हैं। मच्छर तो आप सभी लोगों ने देखे होंगे। आगे लिखा है, रेशम का कीड़ा अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। ये आप रेशम के कीड़े देख सकते हैं, इनका पालन किया जाता है और इनसे रेशम प्राप्त किया जाता है। अब प्रश्न पूछा जाता है, ये प्रश्न पूछा भी गया है कि ऐसा कौन सा कीड़ा है जो अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है, तो वह है रेशम का कीड़ा।
आगे बढ़ते हैं। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मल मूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। यानी कि यदि कोई मोहल्ला है और उसमें जो कुत्ते रहते हैं और यदि कोई बाहर से कुत्ता आ जाता है, वहाँ पर मल मूत्र करता है, तो जो उस मोहल्ले के कुत्ते हैं वह जान जाते हैं कि मेरे मोहल्ले में कोई दूसरे इलाके का कुत्ता आया है। तो ये कैसे जान जाते हैं? मल और मूत्र की गंध से कि इनके इलाके में कोई बाहर का कुत्ता आया था। तो ये आपको याद रखना है। ये सभी जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इनको पॉइंट में लिख दिया है। पक्षियों के बारे में आपको क्या-क्या याद रखना है, इनसे प्रश्न बहुत पूछा गया है पहले भी और हो सकता है इस बार भी पूछा जाए। तो ज्यादातर पक्षियों की आंखें सिर के दोनों तरफ होती। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन पक्षियों की फोटो मैंने यहाँ पर कुछ लगाई हुई है। इनकी जो आंखें हैं एक इस तरफ है और एक आप देखेंगे उस तरफ। ये देख लीजिए, इसकी भी एक आंख इस तरफ है और एक उस तरफ, यानी सिर के दोनों तरफ होती हैं। ऐसा नहीं है सभी पक्षियों की होती हैं, लेकिन ज्यादातर पक्षियों की होती हैं। अब जो उल्लू होता है, आप ये कहेंगे कि उल्लू की आंखें तो बिल्कुल सामने होती हैं, तो बिल्कुल होती हैं, लेकिन ज्यादातर जो पक्षी है इनकी आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। कुछ ही पक्षी ऐसे हैं जिनकी आंखें बिल्कुल सामने होती हैं। उनमें से एक उदाहरण है उल्लू, तो आपको ये भी याद रखना है। लेकिन ज्यादातर पक्षियों की आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक समय में दो अलग-अलग चीजों पर नजर डाल लेते हैं, तो ऐसा इंसान नहीं कर सकते। हम लोग एक समय में केवल एक ही चीज को देख पाते हैं, लेकिन पक्षी क्या करते हैं, एक समय में दो अलग-अलग चीजों पर नजर डाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज पर होती हैं, यानी कि ये एक ही समय में दो अलग-अलग चीजों पर नजर डाल लेते हैं, लेकिन जब ये बिल्कुल सामने देख रहे होते हैं तब इनकी जो आंखें हैं एक ही चीज पर होती हैं, यानी तब ये एक ही चीज को देख रहे होते हैं। आगे बढ़ते हैं। लिखा है कई पक्षी गर्दन बहुत ज्यादा हिलाते हैं क्योंकि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती। जिस तरीके से मनुष्यों की आंखों की पुतली घूम सकती है, जानवरों की भी घूम जाती है, लेकिन जो पक्षी होते हैं इनके आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, जब कभी भी हमें कुछ देखना होता है तो आंख की पुतली घुमाकर ही देख लेते हैं, लेकिन इन्हें अपनी बार-बार गर्दन हिलानी पड़ती है, तभी ये इधर-उधर देख पाते हैं। तो आपने देखा होगा पक्षी जब कहीं बैठते हैं तो अपनी गर्दन बहुत हिलाते हैं, तो इसका कारण यही है कि इनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती। पक्षियों से प्रश्न कई बार पूछा गया है। प्रश्न ऐसे पूछा गया है कि पक्षियों के बारे में कौन से कथन सही हैं, तो आपको ये सभी कथन याद रखने हैं सही वाले।
कि इनकी जो आंखें होती हैं सिर के दोनों तरफ होती हैं, ये एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। इनकी जो आंखों की पुतली है ये घूम नहीं सकती, इसलिए ये अपनी गर्दन को बहुत अधिक हिलाते हैं। और क्या-क्या आपको याद रखना है, पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते। उनके बाहरी कान छोटे-छोटे छिद्र जैसे होते हैं जो पंखों से ढके होते हैं। यानी कि इनके जो कान होते हैं वह छोटे-छोटे छिद्र जैसे होते हैं और ये पंखों से ढके होते हैं, तो किसी को दिखाई नहीं देते। अब आप याद कीजिए, अब आप लोग याद कीजिए, क्लास फोर्थ की बुक में मैंने आपको दूसरा लेसन पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको बताया था, ये मैंने आपको पहली ही वीडियो में बताया था, जो क्लास फोर्थ की जो ईवीएस के मैंने notes बनाए थे, जो पहली वीडियो है ईवीएस की, उसी में मैंने आपको बताया था कि जिनके कान बाहर की तरफ होते हैं और जिनके शरीर पर बाल होते हैं वे सभी बच्चे पैदा करते हैं, और जिनके कान बाहर की तरफ दिखाई नहीं देते और उनके शरीर पर बाल भी नहीं होते वे अंडे देते हैं। तो पक्षी भी उन्हीं में से एक हैं। इनके कान भी बाहर की तरफ दिखाई नहीं देते हैं, इनके शरीर पर बाल भी नहीं होते हैं, तो ये अंडे देते हैं। और मनुष्य को ही ले लीजिए, कान बाहर की तरफ दिखाई देते हैं, शरीर पर बाल भी होते हैं, तो मनुष्य क्या करता है, बच्चे पैदा करता है। इसी तरीके से जो अन्य जानवर हैं, कुत्ता है, बिल्ली है, गाय है, भैंस है, सबके कान बाहर की तरफ दिखाई देते हैं, सबके शरीर पर बाल होते हैं, ये सभी बच्चे पैदा करते हैं। तो ये भी पूछा जाता है, ये मैं आपको पहली वीडियो में बता चुकी हूँ, आपको याद होगा यदि आपने वीडियो देखी है। तो पक्षियों के बारे में आपको और क्या याद रखना है कि पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते, उनके बाहरी कान छोटे-छोटे छिद्र जैसे होते हैं जो पंखों से ढके होते हैं। आगे बढ़ते हैं। लिखा है चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी मनुष्य से चार गुना ज्यादा दूर से देख लेते हैं। ये भी पूछा जा चुका है। जो चीज मनुष्य को दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वही चीज ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। यानी कि मनुष्य केवल दो मीटर की दूर वस्तु जो है वही देख पाता है, लेकिन ये आठ मीटर दूर होगी जो वस्तु उसे भी देख लेंगे। तो इनकी नज़र जो है बहुत अच्छी होती है। कौन कौन से हैं पक्षी? चील, बाज और गिद्ध। ये भी प्रश्न पूछा गया है तो आपको याद रखना है। आगे लिखा है रात में जागने वाले हर चीज को सफेद और काली ही देखते हैं। ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है, कई बार पूछा गया है कि जो जानवर रात में जागते हैं वह हर चीज को किस रंग में देख पाते हैं, तो सफेद और काली यानी ब्लैक एंड व्हाइट। रात में जो जानवर जागते हैं इन्हें निशाचर कहते हैं, यानी रात में जागने वाले चाहे जानवर हो चाहे पक्षी हो ये निशाचर कहलाते हैं। अब इनके उदाहरण कौन-कौन से हैं, जैसे कि पक्षियों में उल्लू है।
चमगादड़ है और जानवरों में लोमड़ी है, सेई है, ये सभी क्या है, ये रात में जागते हैं। तो ये हर वस्तु को का, सब काली और सफ़ेद ही देख पाते हैं और दिन में जागने वाले जानवर कुछ ही रंग देख पाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि जो जानवर दिन में जागते हैं वो सभी रंग देख लें तो उनको भी कुछ ही रंग दिखाई देते हैं, लेकिन जो रात में जागते हैं वे सिर्फ काली ही सफ़ेद देखते हैं हर चीज को। तो ये आपको याद रखना है, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। सांप के बाहरी कान नहीं होते, वे जमीन पर हुए कंपन को ही महसूस करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि सांप के बाहरी कान नहीं होते हैं, ये जमीन पर हुए कंपन को ही महसूस करते हैं। अब जब बीन बजाई जाती है तो ये उसकी आवाज को महसूस करते हैं, इनके कोई बाहरी कान नहीं होते हैं, ये बात भी आपको याद रखनी है। और बाहरी कान नहीं होते हैं, शरीर पर बाल भी नहीं होते हैं, इसीलिए ये भी अंडे देते हैं। आगे बढ़ते हैं। कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है। तो कुछ जानवर ऐसे होते हैं, जब कोई तूफान या भूकंप आने वाला होता है तो ये अजीब तरीके से व्यवहार करने लगते हैं। अब जो जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि कोई भूकंप आने वाला है या कुछ प्राकृतिक आपदा आने वाली है या कुछ अनहोनी होने वाली है। तो ऐसा ही हुआ था 2004 में, तो मैंने लिख लिया है यहाँ पर, सन 2004 में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा की गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई थी। उन्होंने यह इलाका खाली कर दिया था। इस जाति के लोग सुनामी के कहर से, इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। तो 2004 में जो सुनामी आई थी तो वहाँ के जो जानवर थे उसके पहले ही कुछ समय पहले अजीब तरीके से व्यवहार करने लगे। तो वहाँ पर जो जनजाति रहती है यानी आदिवासी जाति, तो जानवरों के इस व्यवहार को समझ गई। तो समय रहते उन्होंने जो इलाका था उसे खाली कर दिया, तो वो लोग अपनी जान बचा पाए थे। आगे बढ़ते हैं। डॉल्फिन भी अलग-अलग तरह की आवाजें निकालती है, एक दूसरे से बात करती हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा है। ये आप यहाँ पर डॉल्फिन देख सकते हैं। तो वैज्ञानिक ये मानते हैं कि जो जानवर होते हैं इनकी अपनी पूरी भाषा होती है और ये आपस में एक दूसरे से बातें भी करते हैं उसी भाषा में। तो इसी प्रकार से डॉल्फिन भी है, अलग-अलग तरीके की आवाज़ें निकालती हैं, एक दूसरे से बातें भी करती हैं। आगे बढ़ते हैं।
लिखा है, बहुत से जंतु किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं और कई महीनों तक दिखाई नहीं देते, जैसे छिपकली सर्दियों के मौसम में अचानक ही कहीं गुम हो जाती है। तो बहुत से ऐसे जंतु होते हैं जो किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं, यानी कि दिखाई नहीं देते। तो इसका एक जो उदाहरण है, आप सभी लोगों को पता है, छिपकली है। ये सर्दियों के मौसम में आपको नहीं दिखेगी, लेकिन गर्मियों के मौसम में बहुत छिपकलियां दिखती हैं, लेकिन सर्दियों में ये गायब हो जाती हैं, यानी कि कहीं छिप जाती हैं। तो ये सब पॉइंट करके मैंने इसलिए लिखा है ताकि ये छोटी-छोटी सी बातें आप लोगों को याद रहें और आपका कोई भी प्रश्न गलत ना हो। अब इसी लेसन में एक इम्पोर्टेंट टॉपिक दिया गया था स्लॉथ, और इससे भी प्रश्न पूछा जा चुका है। इसके बारे में आपको जो मैंने यहाँ पर लिखा है यही इतना याद रखना है। प्रश्न पूछा जाएगा स्लॉथ के बारे में, जो सही कथन है उन्हें बताइए, तो आपको जो याद होंगे तो आप तुरंत ही बता देंगे कि सही कथन कौन से हैं, जो गलत होगा आप उसे भी तुरंत पहचान लेंगे। तो चलिए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। लिखा है ये भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं हैं। ये आप यहाँ इन्हें चित्र में देख सकते हैं। ये दिखने में तो आपको भालू जैसे लगेंगे, लेकिन ये भालू नहीं होते हैं। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर सोते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कितना आलसी होता है ये कि सत्रह घंटे ये सोने में ही निकाल देता है, चौबीस घंटे में सत्रह घंटे ये सोता है। जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ती। ये इस तरीके से उल्टे लटक कर सोते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं अपना बच्चा भी ये साथ में लिए हुए हैं। तो ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाते जाते हैं, क्योंकि आलस की वजह से इन्हें कहीं और जाने के लिए नीचे उतरना पड़ेगा, लेकिन इतना आलस भरा है इनमें, तो इसीलिए ये उसी पेड़ के पत्ते खा लेते हैं जिस पर ये लटकते हैं। तो इसीलिए इन्हें कहीं जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। फिर क्या होता है, जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। यानी कि जिस पेड़ पर ये लटके थे उस पेड़ के इन्होंने धीरे-धीरे करके सारे पत्ते खा लिए। अब मजबूरी में इन्हें दूसरे पेड़ पर जाना पड़ेगा, तो ये पास वाले पेड़ पर चले जाते हैं। इतने आलसी होते हैं कि जो पास में पेड़ होता है तो उतर कर उस पर चढ़ जाते हैं। ये सप्ताह में एक ही बार शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। सोच लीजिए कितना आलसी है ये स्लॉथ। सप्ताह में एक ही बार शौच करता है और तभी पेड़ से नीचे उतरता है।
लगभग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर ही घूम पाते हैं। तो इनका जो जीवन काल है लगभग 40 वर्ष का है और ये 40 वर्ष के जीवन काल में आठ पेड़ों पर ही घूम पाते हैं। तो स्लॉथ के बारे में आप लोगों को बता दिया। अब इसी लेसन में एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक दिया गया है जिसका नाम है बाघ। बाघ जो है यह भारत का राष्ट्रीय पशु भी है। तो इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपको जानना बहुत आवश्यक है क्योंकि प्रश्न में पूछा जाता है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है, बाघ अंधेरे में मनुष्य से छह गुना बेहतर देख पाते हैं। यानी कि ये अंधेरे में भी मनुष्य से छह गुना ज़्यादा देख लेते हैं, यानी बेहतर तरीके से देख लेते हैं। तभी ये अंधेरे में अपने शिकार को भी ढूंढ लेते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूँढने में भी मदद मिलती है। ये आप इसकी मूछें देख सकते हैं। ये तो ये क्या करती हैं, ये हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का इन्हें पता चल जाता है और इन मूछों के द्वारा ही इसे अंधेरे में रास्ता ढूँढने में भी मदद मिल जाती है। तो आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज बदलता रहता है। गुस्से में अलग आवाज और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज, यानी ये अलग-अलग तरीके की आवाजें निकालता है। जब गुस्सा होता है तो इसकी आवाज दूसरे तरीके की होती है और जब इसे बाघिन को बुलाना होता है तो ये अलग तरीके की आवाज निकालता है। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है, यानी आप तीन किलोमीटर दूर से भी इसके गुर्राने की आवाज को सुन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट पहचान लेता है, यानी कि ये जिस इलाके में रहते हैं वहां ये मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं और यदि कोई दूसरा बाघ आ जाता है तो ये मूत्र की गंध को झट पहचान लेते हैं। जिस प्रकार से कुत्ता मल मूत्र के द्वारा अपने इलाके में यदि कोई कुत्ता दूसरा आ जाता है तो वह उसके मल मूत्र की गंध से पहचान लेता है कि कोई दूसरा कुत्ता आया है। इसी तरीके से ये भी मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं और एक बाघ जो है दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को पहचान लेता है।
बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में चलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है। यानी कि इन्हें पता चल जाता है कि पत्ते हवा से हिल रहे हैं या कोई शिकार जो है झाड़ियों पर चल रहा है तो उसकी आवाज़ है। ये अंतर कर लेते हैं कि पत्ते जो हिल रहे हैं ये किस कारण से हिल रहे हैं या या ये हवा से हिल रहे हैं और या शिकार के चलने से हिल रहे हैं, तो ये अंतर कर लेते हैं। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। तो इनके जो आप ये कान देख रहे हैं, ये क्या करते हैं, ये अलग-अलग दिशाओं में घूम जाते हैं बाहर की आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए। और ये अंतर भी कर लेते हैं जो मैंने अभी आपको बताया कि बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में चलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेते हैं और बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। तो बाघ के बारे में आपको इतना ही याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अब इसी लेसन में बताया गया था कि जानवरों का शिकार कर लिया जाता है, तो कई जो जानवर हैं ये विलुप्त होने के कगार पर हैं। तो लिखा है, हाथी को उसके दांतों, गैंडे को सींग, शेर, मगरमच्छ और सांप को उनकी खाल के लिए मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। जो शिकारी होते हैं इनका शिकार करते हैं और इन चीज़ों का व्यापार करते हैं, यानी हाथी के दांत का, गैंडे के सींग का और शेर, मगरमच्छ और सांप की खाल का, और कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। जब इनका शिकार कर लिया जाएगा, जनसंख्या इनकी बढ़ेगी नहीं, तो ये एक ना एक दिन विलुप्त हो जाएंगे। तो सरकार इसके लिए इंतजाम करती है। देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजस्थान के भरतपुर जिले में घाना। इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो यहाँ पर कोई शिकार नहीं कर सकता, ये दंडनीय अपराध है और यहाँ पर लोग जानवरों और जंगलों को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा सकते। तो आज के लेसन में मैंने आपको कई महत्वपूर्ण चीज़ें बताई। बड़ा लेसन था इसलिए मैंने एक वीडियो में एक ही लेसन लिया है। तो चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं।
तो क्या क्या आज के लेसन में पढ़ा है? सबसे पहले मैंने आपको बताया कि चींटियां चलते समय जमीन पर ऐसा रसायन फेरोमोन्स छोड़ती हैं जिसे सूंघ कर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। मच्छर मनुष्य के शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे की और शरीर की गर्मी से मनुष्य को ढूंढ लेता है। रेशम का कीड़ा अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मल मूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। ज्यादातर पक्षियों की आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीजों पर नजर डाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज पर होती हैं। कई पक्षी गर्दन बहुत ज्यादा हिलाते हैं क्योंकि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती। वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते। उनके बाहरी कान छोटे-छोटे छेद जैसे होते हैं जो पंखों से ढके रहते हैं। चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी मनुष्य से चार गुना ज्यादा दूर से देख लेते हैं। जो चीज मनुष्य को दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वही चीज ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। ये चील है, गिद्ध है, बाज है। रात में जागने वाले हर चीज को सफेद और काली ही देखते हैं। दिन में जागने वाले जानवर कुछ ही रंग देख पाते हैं। सांप के बाहरी कान नहीं होते, वे जमीन पर हुए कंपन को ही महसूस करते हैं। कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है या कोई प्राकृतिक आपदा आने वाली है। सन 2004 में आई सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई थी। उन्होंने यह इलाका खाली कर दिया था। इस तरह इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए थे। डॉल्फिन भी अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बातें करती हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा होती है। बहुत से जंतु किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं और कई महीनों तक दिखाई नहीं देते, जैसे छिपकली सर्दियों के मौसम में अचानक ही कहीं गुम हो जाती है।
स्लॉथ के बारे में क्या क्या बताया था मैंने आपको कि ये भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं है। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर सोते हैं। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं, तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। ये सप्ताह में एक ही बार शौच के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं और लगभग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर ही घूम पाते हैं। बाघ के बारे में क्या क्या याद रखना है? बाघ अंधेरे में मनुष्य से छह गुना बेहतर देख पाते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूँढने में भी मदद मिलती है। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट पहचान लेता है। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में चलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। और जानवरों का शिकार कर दिया जाता है। हाथी को उसके दांतों, गैंडे को सींग और और शेर, मगरमच्छ, सांप को उनकी खाल के लिए मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना। इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों को कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा सकते। तो क्लास फिफ्थ की बुक का पहला लेसन था ये, और इसमें दो टॉपिक अलग से दिए गए थे, स्लॉथ और बाघ, और जो पॉइंट करके मैंने आपको बताया है वो भी इसमें पढ़ने के लिए दिया गया था, और इन सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो मैंने आपको सभी कुछ बता दिया है। किसी भी टॉपिक में आपको डाउट हो, मैंने अभी तक जितने भी टॉपिक पढ़ाई हैं, क्लास फोर्थ मैंने दस वीडियो में कंप्लीट करवा दिया, और ये ग्यारहवीं वीडियो है जिसमें क्लास फिफ्थ की शुरुआत हो गई है। तो आपको किसी भी टॉपिक में डाउट हो, जितने भी टॉपिक मैंने पढ़ाई हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।